Hello everyone, hi and welcome to Unacademy Sapiens. My dear students, थोड़ा सा डिलेड स्टार्ट है बट एकदम आग लगाने की तैयारी है स्टूडेंट्स और बहुत मजा आने वाला है। आज का टॉपिक है biotechnology application, the most expected MCQs for NEET 2021। My dear students, this is a very easy topic. आज के क्वेश्चंस भी बहुत इजी हैं क्योंकि बहुत छोटा चैप्टर है, डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं। तो स्टूडेंट्स चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं और इस चैप्टर के रिवीजन को भी आज के आज कंप्लीट करते हैं। जैसा कि मैं हमेशा वादा कर रहा हूं स्टूडेंट्स कि अगर आप इस सीरीज के सभी एमसीक्यूज को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं और एनसीईआरटी से उसे जरूर रिवाइज कर रहे हैं, you are going to get minimum of the direct 80% questions from this series out there. पहले बता दीजिए अगर आपको मेरी आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है, क्योंकि आज बहुत टेक्निकल प्रॉब्लम था sir, power problem, internet problem, but now I think everything is perfect and we can go live today. Okay sir, एक बार कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ओके my dear students, बिल्कुल सही है, सब कुछ जो मैं देख पा रहा हूं यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। एक बार सभी बच्चों को भी बता दीजिए कि सर आ गए हैं, सर आ गए हैं, अब जल्दी से आ जाइए और स्टूडेंट्स क्लास का मजा लेना शुरू कर दीजिए। ओके सर, तो चलिए सर सभी जगह चीजों को थोड़ा शेयर भी कर दीजिए। ओके चलिए students, now let's begin, let's begin sir. जब तक कि और कुछ बच्चे आते हैं सर, आ, एक दो अनाउंसमेंट्स हो जाए सर, एक दो बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हो जाए। All clear sir, Ritika Gautam. तो students, new iconic, what you can see here that Unacademy new iconic for NEET UG coming soon. और आखिर इस न्यू आइकॉनिक में क्या होने वाले हैं, तो बहुत सारे नए फीचर्स ऐड हुए हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे ऐड हुआ है वो हुआ है Unacademy branded notes, printed study material, जिसको कि स्टूडेंट्स आप लोग मॉड्यूल्स बोलते हैं, आपके घर तक पहुंचाया जाएगा बिल्कुल printed, and that will be free of cost without any extra penny from you if you take the Unacademy iconic subscription. तो क्या सर प्लस वालों को ये नोट्स नहीं मिलेगा? प्लस वालों को इसका प्रिंटेड वर्जन नहीं मिलेगा। प्लस वालों को स्टूडेंट्स ओनली एंड ओनली उनके ऐप में same notes will be provided, वो अपने ऐप से उन्हें पढ़ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अगर आइकॉनिक अफोर्ड कर सकते हो, थोड़ा सा ज्यादा पैसा लगता है, but you get the printed study material free of cost. नहीं तो you can go for the plus also. And students बिल्कुल नया बैच आ रहा है, बिल्कुल नया बैच आ रहा है स्टूडेंट्स। दिस इज द नया बैच here, the power elite batch for NEET 2022। और हमारे टीचर्स हैं यहाँ पे, निखिल मिश्रा सर होंगे आपके physics teacher, Then you will be getting the Garima ma'am here, Garima Verma. She is going to teach you the chemistry part. Then you are going to have our botany teacher sir Amit Kumar Dikshit sir, और मैं आप लोगों को यहाँ पे कंप्लीट करने वाला हूं द जूलॉजी पार्ट। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर बॉटनी भी पढ़ना है, तो माय डियर स्टूडेंट्स बॉटनी के भी इस बैच में तो मेरे क्लासेस नहीं होंगे, लेकिन बॉटनी के दूसरे बैचेस में मैं क्लासेस लेता हूं, आप वहां पर मेरे बॉटनी के क्लासेस को भी अटेंड कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी सोचने की बात नहीं है, जल्द से जल्द स्टूडेंट्स इसके लिए Subscription ले ले, क्योंकि batch is starting from fourth of August और इस बैच में मेरे क्लास के टाइमिंग्स हैं दोपहर में एक बजे, एक बजे से वी आर स्टार्टिंग, एकदम मस्त समय रहेगा sir, and you are going to enjoy. Okay, चलिए सर आज के सेशन को स्टार्ट किया जाए। पहले क्वेश्चन की तरफ, पता नहीं सर कब पावर कट जाए, कब इंटरनेट कट जाए, है ना सर, तो इसीलिए ज्यादा डिले नहीं करना है सर, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आ रहा है, पहला क्वेश्चन आ रहा है on the screen here my dear students, the first question. आज के क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, आज के क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, but they are highly expected MCQs. Okay, so the vector for delivery of the ADA gene, okay sir, into the cells of the patient receiving the gene therapy for SCID. SCID is what? Severe combined immunodeficiency disorder. क्या आंसर होने वाला है इसका, जल्दी से बताएंगे सर, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों ने एकदम आग लगा हुआ आंसर दिया है। हेलो रिद्धि सिंह, सौम्या राम, तासमिया, जानवी, सोनम, कुलेश्वर, अंजलि कुमारी, बहुत सही आंसर। और क्या आंसर होगा सर? रिट्रोवायरसेस। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, जब भी आपसे मैक्सिमम टाइम पूछा जाए कि ह्यूमंस में जीन थेरेपी करने के लिए किस वेक्टर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, किस वेक्टर का इस्तेमाल करते हैं, तो we go for generally the retroviruses. Okay, let's see the next question now here, let's see out the next question. याद देखिए इस टॉपिक से ना, that is the SCID. SCID में कौन सा जीन डिफेक्ट होता है, that is the ADA gene, and which vector is used, retrovirus. The first gene therapy given to a 4 year girl. ये क्वेश्चन जरूर आएगा, किसी ना किसी फॉर्म में जरूर आएगा आपके NEET के एग्जाम में। Go for the next one, go for the next one. Which one of the following specific gene coded toxic proteins are directed against the corn borers? या देखिए, I am not asking for the bollworms, I am asking here for the corn borers. इसमें से कॉर्न बोरर का लिए कौन सा स्पेसिफिक जीन एप्लीकेबल है, बताएंगे मेरे को जल्दी से स्टूडेंट्स। वेटिंग फॉर योर प्यारे प्यारे रिप्लाईज। ओके माय डियर प्यारे स्टूडेंट्स, वेटिंग फॉर योर रिप्लाईज। और आग लगा दिया फिर से सौम्या राम, श्वेता दयाल, पम्मी, तासमिया, ईसा तिवारी, वंदिता। ओहो, आज तो भाई सभी लोग फॉर्म में हैं। तो students the answer here is going to be cry one A B. Yes sir, for the corn borer we have got Cry one A B. But इसी तरह का क्वेश्चन आपसे कॉटन वॉलवॉर्म के लिए भी पूछा जा सकता है। तो कॉटन वॉलवॉर्म के लिए students cry one A C, cry two A B, ये दो आंसर किसके लिए होंगे सर? तो ये दो आंसर्स होंगे for the cotton bollworms. Okay, very good sir. Let us pick up the next question. Come on sir, go for this. Which one of the following have maximum percentage of all existing transgenic animals? सबसे ज्यादा किस ग्रुप से ट्रांसजेनिक एनिमल्स बिलोंग करते हैं और आखिर उनका परसेंटेज कितना है? ओके सर, जल्दी से जल्दी से माय डियर स्टूडेंट्स आंसर बताएंगे सर सभी लोग। ओके, श्वेता दयाल, तासमिया, सोनम, रिद्धि, सौम्या, अंजलि, यसीन, फरहा, पम्मी, रितिका, सभी लोगों ने ऑलमोस्ट आग लगाओ सही जवाब दिया है। यस सर, देंगे भी क्यों नहीं है जो हमारे स्टूडेंट सर। तो स्टूडेंट सबके घर में चूहे बहुत हैं, तो भाई सबको क्या करता है, उसको पकड़ के ट्रांसजेनिक बना देता है। <laughs> साइंटिस्ट लोग भी यही काम कर रहे हैं। याद रखिए, the first transgenic was also a mice. आज तक maximum transgenic also a mice, total of 95%, more than 95% my dear students. मतलब अगर 100 ट्रांसजेनिक एनिमल्स बनाए जा रहे हैं तो भाई 50 बार ना 95 टाइम्स तो भाई चूहों को कुर्बानी देना पड़ रहा है। बड़ा टेंशन है यहाँ पे। अच्छा है, we are humans. Okay, let us see out the next question now. What is the term? What is the term given to exploitation of the bioresources by a nation, by a multinational companies without proper authorization from the countries concerned? तो स्टूडेंट्स हो क्या रहा है, आप बायो रिसोर्सेस को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं किसी भी कंट्री के, बट आप उस कंट्री को प्रॉपर कॉम्पेंसेशन नहीं दे रहे हैं। तो स्टूडेंट्स इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो मतलब आप चोरी कर रहे हैं। तो व्हाट इज दिस चोरी टेक्निकली कॉल्ड? टेक्निकली इस चोरी को क्या बोलते हैं? तो very good Abhishek Prajapati, very good Tiger, Farhal, Pammi, okay sir, Mariam, Saumya, and the correct answer here is the biopiracy. ठीक है, याद रखिएगा इन सभी टर्म्स के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। What is biopiracy, what is biopatent, what is bioweapon, what is bioethic, सभी के बारे में पता होना चाहिए। हो सकता है कि और भी टर्म से कुछ कुछ क्वेश्चंस आए। ठीक है सर, चलिए students, let us see the next question on the screen here. A genetically engineered microorganism used successfully in bioremediation of the oil spills. ये oil spills वाला क्वेश्चन भी बार-बार आता है। What should be the question answer here?
That students किस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम लोग bio remediation of the oil spills के लिए यूज कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जब भी हमारे एनवायरनमेंट में जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं उनको अगर हम लोग क्लियर करते हैं यूजिंग द ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिजम्स, तो इस प्रोसेस को हम लोग बायो रेमिडिएशन बोलते हैं। ये भी एक अलग से क्वेश्चन हो सकता है। So the correct answer here is the Pseudomonas putida. Most of you have given the correct answer, मैंने देखा नहीं, अलग बात है, but Pseudomonas putida is the correct answer और आप लोगों ने सही आंसर दिया होगा। तो यस सर जी, तो here we have got the correct answer as the Pseudomonas putida, the third number. Okay, ये क्वेश्चन भी बहुत पॉपुलर है और आने के चांसेस हैं। चलिए let us see the next question on the screen here. A human protein enriched milk which contained the human alpha lactalbumin was produced by transgenic. My dear students, you have to tell me the name, that particular name जिसमें कि हम लोगों ने स्टूडेंट्स उसके मिल्क में क्या प्रोड्यूस करवाया, ह्यूमन अल्फा लैक्टैल्बुमिन, ताकि स्टूडेंट्स इसके मिल्क को ह्यूमन के इन्फेंट्स को दिया जा सके, ताकि ह्यूमन के इन्फेंट्स को एनर्जी भी ज्यादा मिले और वो इजीली डाइजेस्टिबल भी हो। तो my dear students, we are talking about what? We are talking about a transgenic cow and that is going to be what? The Rosie out there. So students, answer here is the Rosie. Okay, तो रोजी याद रखिएगा, very very important question again, the human alpha lactalbumin that was produced in her milk, ताकि ऐसे मदर जो कि ज्यादा मिल्क प्रोड्यूस नहीं कर पाती है उनके बच्चों को हम लोग ये मिल्क दे पाए। इस मिल्क से एनर्जी सोर्स भी अच्छा मिलता है और ये मिल्क उन बच्चों के लिए इजीली डाइजेस्टिबल भी होता है। Okay, very good. Let's see out the next question. Let's see out the next question on the screen. बड़ा पॉपुलर और इजी क्वेश्चन है। Which American company is credited to manufacture the human insulin using E. coli? Okay sir, E. coli का इस्तेमाल करना, कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई ह्यूमन इंसुलिन को किस बैक्टीरिया के थ्रू बनाया गया, तो ई. कोलाई के थ्रू बनाया गया। अभी के लिए क्वेश्चन है कि किस कंपनी ने बनाया, सबको पता है, सबको पता है कि sir answer is the Eli Lilly. Okay, very very good sir, Eli Lilly, very good. Patel, Sama, Ratna Prabha, Veena, Saumya, Gudiya, Ujjwal, Vijaya, Riddhi, excellent answer. And the excellent answer for this question is Eli Lilly. तो दो तीन चीजों को याद रखना है यहाँ पे, एक तो एली लिली याद रखना है, दूसरा ईयर याद रखना है, तीसरा इसे बोलते क्या है, इसे बोलते हैं हम लोग Humulin. Humulin is the human insulin. Okay sir, और यहां पर स्टूडेंट किस बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया गया, ई कोलाई का। और फिर एक क्वेश्चन और पूछता है कि इसमें दो चेन्स होते हैं, एक होता अल्फा और एक होता बीटा, क्या दोनों को एक साथ सिंथेसिस किया गया? बिल्कुल नहीं, दोनों को हम लोग अलग-अलग सिंथेसिस करते हैं और बाद में स्टूडेंट्स उन्हें एक स्पेशल बॉन्ड से जोड़ते हैं।
अभी नहीं बताएंगे क्योंकि क्वेश्चन आ रहा है। Okay, let us see the next question on the screen. Which one of the following has found extensive use in the genetic engineering work in the plants? My dear students, what should be the answer here? That which one of the following has found extensive use in the genetic engineering work in the plants? हम लोग बात कर रहे हैं प्लांट्स के बारे में। आंसर बताएंगे जल्दी से स्टूडेंट्स, क्या आंसर होना चाहिए? वेटिंग फॉर योर प्यारे प्यारे से replies my dear students. Hi Sama, Praveen, Ravindra, Mariam, Yasin, Patel, Prabha. Most of you have given the correct answer, that is the Agrobacterium tumefaciens out there. सबको पता है कि that this is the most common vector that is used in the plant genetic engineering out here, students. So this is the answer. But uh, एक शाउट आउट क्वेश्चन लेते हैं, एक शाउट आउट क्वेश्चन लेते हैं, देखते हैं भाई कितने इंटेलिजेंट लोग हैं हमारे बैचेस में। What is the main limitation? What is the main limitation of agrobacterium? What is the main limitation of the agrobacterium? कल मैंने बताया था, कल मैंने बताया था सर, ठीक है, डायरेक्टली नहीं बताया था, बट you can answer कि भाई क्या प्रॉब्लम हो सकती है एग्रोबैक्टीरियम को अगर हम लोग प्लांट्स में यूज कर रहे हैं तो प्रॉब्लम क्या हो सकती है, कहां पे इसे यूज नहीं कर सकते हैं। Answer me this, answer me this students. Riddhi madam बताइए, बताइए, ठीक से बताइए, ठीक से बताइए। ओके, बहुत सुंदर। तौसीफ अंसारी जो है ना भाई, ये मेरा एकदम तेज बच्चा है, ठीक है सर, कुछ करोगे बेटा, कुछ ना कुछ तो करोगे ही, है ना। मैंने बार बार बताया है कि Agrobacterium tumefaciens can be used only for the broad leaf plants, that is the dicot plants. Monocot में ये रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा जो उनका पास की नैरो लीव्स होता है स्टूडेंट्स। तो याद रखिएगा कि इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट लिमिटेशन क्या है कि इसे डाइकॉट में ही यूज कर सकते हैं, मोनोकॉट में यूज नहीं कर पाओगे। Okay, very good sir, let us go for the next question here, go for this. आ, फिर से आगे रोजी, what is the amount of human lactalbumin in the milk of the first transgenic cow Rosie? कितना कितना ह्यूमन लैक्टैल्बुमिन इसके मिल्क में पाया जाएगा? Come on sir, what should be the answer here? What should be the answer here? Okay sir ji, very very good. Tiger sir, अभी अभी मैंने बताया ना, अरे यार नाम भी मस्त रखते हो भाई, टाइगर गुप्ता है। आजकल हमारे इंडिया में टाइगर ऐसे कम होते जा रहे हैं, हैं? तो भाई अपने नाम पे रख दिया ना टाइगर सर कि हम भी एक टाइगर बन गए, the tiger returns. Okay sir, and very very good sir, answer here is 2.4 gram per litre. Okay, याद रखिएगा यहाँ पे मैंने ऑप्शन सीजी दिए थे, ठीक है। क्वेश्चन सेट है, जब भी क्वेश्चन देगा ना वो एक आंसर जरूर 2.4 मिलीग्राम देगा। तो मिलीग्राम ग्राम हमेशा हैबिट होता है कि भाई सारे आंसर तो मिलीग्राम में होंगे, मिलीग्राम में टिक करना है। याद रखिएगा यहाँ पर हम लोग प्रोटीन के बारे में बात कर रहे हैं और मैक्सिमम टाइम आप देखिएगा ना प्रोटीन जहां भी रहेगा ना स्टूडेंट वो ग्राम में ही दिया रहेगा। हमारे प्लाज्मा में भी, हमारे प्लाज्मा में भी कितना प्रोटीन होता है भाई, हमारे प्लाज्मा में भी 7 टू 8 ग्राम परसेंट। हमारे पास जो हेमोग्लोबिन है, haemoglobin is also a protein, तो वो भी कितना है 15 ग्राम परसेंट। तो जनरली जो प्रोटीन्स होते हैं ना सर वो ग्राम में ही आपके पास वैल्यूज होते हैं, ठीक है। वेरी गुड नॉलेज है सर, इंपॉर्टेंट है। Let's go for the next question here, go for this. The transgenic variety of the tomato Flavr Savr, ठीक है सर, बस उतना ही पढ़ने से समझ में आ गया होगा। फ्लेवर सेवर टोमेटो को जानते हैं? हाँ भाई सर, एक ऐसा टोमेटो जिसका कि हाई फ्लेवर है और लंबे समय तक रहता है, क्योंकि ये जल्दी पकता नहीं है, जल्दी पकेगा नहीं तो जल्दी सड़ेगा नहीं। टोमेटो प्लांट्स में सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो यही होता है सर कि ट्रांसपोर्ट करते समय बहुत सारे टोमेटो क्या होते हैं, खराब हो जाते हैं, ठीक है सर। आप लोगों ने देखा होगा सर कि जब फार्मर्स को टोमेटो का ज्यादा प्राइस नहीं मिलता है तो टीवी में दिखाते हैं ना कि वो लोग रोड में ही फेंक देते हैं। यस सर, क्योंकि जितना खर्चा ट्रांसपोर्ट में हो जा रहा है उससे कम खर्चे में भाई लोग खरीदना चाह रहे हैं, तो उससे अच्छा बोलते कि भाई रोड में फेंक दो। तो स्टूडेंट्स आप बताइए कि ये जो फ्लेवर सेवर टोमेटो है इसमें हमने ऐसा क्या कर दिया है कि ये डिलेड राइपनिंग शो करता है, ये जल्दी पकता नहीं है। What should be the answer? And very very good sir. तो most of you have got this and the correct answer here is polygalacturonase. Okay sir, इस जीन को हम लोग यहां पर क्या करते हैं, इनएक्टिवेट करते हैं, इनएक्टिवेट करते हैं, ठीक है। आहा, let me ask you a question here. क्या आप बता सकते हैं कि किस टेक्नोलॉजी का यूज किया गया यहाँ पे? कमेंट सेक्शन में waiting for your replies students, that which technology was used here, which technology was used here. बताओ बताओ बताओ, आग लगाओ। Okay sir, which technology was used here? Can you name that? Can you name me that technology here? Waiting for your reply. सभी लोग चुपचाप हैं। हाँ, तासमिया, नुरैन, तौसीफ, प्रबल, आप लोग यार मतलब, मतलब क्या सोचे हो, मतलब इस बार 720 पार कर देना है क्या? इतना भी ब्रिलियंट ना बनो। The answer here is the antisense, antisense technology, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, हाँ इस बार तो ऐसा हो भी सकता है ना सर, इस बार तो क्वेश्चन ज्यादा मिल रहे हैं, है ना सर। हो सकता है कुछ लोग बोलेंगे नहीं मैं तो बस सब बनाऊंगा, है सर, जो 20 क्वेश्चन एक्स्ट्रा मिले हैं मैं उनको भी बनाऊंगा और मार्क्स भी लूंगा। ऐसा करना नहीं है, अलाउड नहीं है sir. Okay, let us see the next question, let us see the next question on the screen.
The transgenic Brassica napus has been used for synthesis of what? The transgenic Brassica napus has been used for synthesis of what? Tell me, tell me students, ये आउट ऑफ एनसीईआरटी है, ये स्टूडेंट्स आउट ऑफ एनसीईआरटी। अब बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर एंटी, एंटी सेंस क्या है सर। आ, समा प्रवीण मैंने पढ़ाया है कभी कभी, अभी तो टाइम नहीं है, मैं किसी और क्लास में बता दूंगा, ठीक है। ओके सर, बताओ बताओ इसका आंसर बताओ। The transgenic Brassica napus has been used for the synthesis of hirudin. या देखिए, this has been used for the synthesis of hirudin. ये जो हिरुडीन होता है स्टूडेंट, सबको पता है कि ये एक तरीके का एंटीकोगुलेंट होता है, बट ये एंटीकोगुलेंट हमें नहीं पाया जाता है। This is present in the leeches. This is present where? In the leech. तो स्टूडेंट्स हम लोग चाहें तो बायोटेक्नोलॉजी यूज करके इसको सिंथेसिस कर सकते हैं। तो क्या करते होंगे भाई बताइए, क्या करते होंगे? लीच का ये जीन को हम लोग ट्रांसफर कर देते हैं into the Brassica napus and finally इसके सीड्स में इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है। ये भी पूछा जा सकता है कि किसके मतलब ब्रासिकस नेपस के किस पार्ट में हिरुडीन का प्रोडक्शन होगा, लीव्स में होगा, स्टेम्स में होगा, फ्लावर्स में होगा। आंसर क्या होगा? सीड्स में होगा, ठीक है। Very good. Let us see the next question. Let us see the next question on the screen here. Go for this. आहा, बड़ा इजी क्वेश्चन है, आज का चैप्टर बड़ा आसान है ना sir. Uh, which one of the following molecular diagnosis is based on the principle of antigen antibody interaction? Okay sir, antigen antibody interaction. Which of the following molecular diagnosis is based on the principle of antigen antibody interaction? Okay sir, तो ऑलमोस्ट सभी लोगों का सही जवाब ELISA. ELISA. Okay sir, full form पता होना चाहिए, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। कभी कभी ये क्वेश्चन भी आ सकता है। देखिए सर, अभी क्या होता है, कभी कभी जब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं ना, जब प्रैक्टिस में इजी क्वेश्चंस आते हैं ना, तो सबको लगता है इतना इजी क्वेश्चन, इतना इजी क्वेश्चन है, सारे लोग बहुत कंप्लेन करते हैं कि भाई इतना इजी सर, थोड़ा टफ दो सर, थोड़ा टफ दो। लेकिन अगर सेम क्वेश्चन NEET में आता है ना, कोई कुछ नहीं बोलता है, सारे लोग चुपचाप, मजा आ गया, मजा आ गया, ऐसे इजी इजी क्वेश्चन देते रहिए। हाँ, NEET में एक्सपेक्ट करेंगे कि भाई इजी क्वेश्चन आना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिस में थोड़ा दमदार होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अभी हम लोग का ये जो सीरीज है स्टूडेंट, ये सीरीज क्या है, इस सीरीज को बोलते हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज। तो मैं यहाँ पे कोशिश करता हूं ऐसे ही एमसीक्यूज कराने का जो कि NEET में आ सके। और स्टूडेंट जिन लोगों को थोड़ा और भी स्टैंडर्ड एमसीक्यूज चाहिए, मैंने बहुत सारे एमसीक्यूज अपने इस चैनल पे कराए हैं, हमारे Special Classes में कराए हैं और कराते रहते हैं, तो आप उन सीरीज को भी जरूर फॉलो कीजिए। ओके, चलिए students, let's see out the next question on the screen here. Go for this.
Which one of the following is involved in the RNA interference defense mechanism in the eukaryotes? आपको बताना है कि इनमें से किसका इस्तेमाल किया जाता है फॉर दिस टेक्नोलॉजी। बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, आरएनएआई, आरएनए इंटरफेरेंस। आपको बताना है स्टूडेंट्स कि यहां पर किसका इस्तेमाल किया गया। Okay sir, waiting for the answers. लाडले बेटा सर नमस्कार, हम आ गए सर, थोड़ा लेट हो गया। लाडले बेटा आपके इंतजार में मैंने 15 मिनट लेट में क्लास स्टार्ट किया, ठीक है। हम लोग भी आज 15 मिनट्स लेट में ही आए हैं, कोई बात नहीं है। आंसर बताइए सर, आंसर बताइए। And most of you have got this. तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा that here we have got what's the double stranded RNA. This is very important question कि आरएनए इंटरफेरेंस में कैसे आरएनए का इस्तेमाल किया जाता है, तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए का इस्तेमाल किया जाता है। एक क्वेश्चन देते हैं सर, छोटा सा, है ना sir. What is the full form of siRNA? What is the full form of siRNA? Tell me, sir, because this is the RNA which is used here. So what is the full form here? बताइए सर, siRNA का फुल फॉर्म क्या है? चलिए sir ji, come on, come on, come on, come on. Oh Mariam sir, you are best. अरे भाई मेरे स्टूडेंट बेस्ट है तो टीचर तो बेस्ट होगा ही ना sir. Teacher best, student best, class best, channel best, तभी तो जाकर बेस्ट डॉक्टर बनेंगे ना सर। आग लगा देना है। चलिए सर जी आंसर बताइए मेरे को, आंसर बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए सर जी। साइलेंसिंग आरएनए। <laughs> बड़ा बहुत चालाक हो भाई, हाँ, बहुत चालाक हो। हाँ वेरी गुड। ये कौन है भाई? श्वेता दयाल। वाह मजा आ गया, श्वेता दयाल एकदम बड़ा इंटेलिजेंट हो मैडम आप। Answer is small interfering RNA. Okay sir, this is called as what sir? Small interfering RNA. Okay, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, हो सकता है। चलिए sir ji, let us move for the next question on the screen out here. Oh, database question sir. अब how many recombinant therapeutics have been approved for the human use the worldwide? Okay sir, so students, how many recombinant therapeutics have been approved for the human use the world over? Can you answer me this question? Can you answer me this question? Waiting for your 80 Abhishek Prajapati. Abhishek Prajapati यार तुमने मस्त नाम रखा है भाई, 80 अभिषेक प्रजापति, मतलब लकी नंबर है क्या? मतलब आगे में 80 लगा के चलेंगे तो सर NEET में क्वालिफाई हो जाएंगे, हैं वैसा वाला है। चलिए कोई बात नहीं है, मजा आ गया। तो स्टूडेंट द आंसर है Diksha Chauhan, excellent answer. The answer here is the 30। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये थोड़ा एनसीईआरटी बेस्ड था, ठीक है। एनसीईआरटी जब प्रिंट हुआ था उस समय ये 30 के आसपास था, अब डाटा चेंज हो चुका है, बट आपको याद करने की जरूरत नहीं है।
आपसे पूछा जाएगा तो आप 30 पे ही टिक कीजिएगा क्योंकि एनसीईआरटी में 30 लिखा हुआ है, ठीक है। बट एनसीईआरटी कब प्रिंट हुआ था भाई? एनसीईआरटी प्रिंट हुआ था 2007 में। और एक चीज सर आप लोगों को अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा, नया एनसीईआरटी आने वाला है नेक्स्ट ईयर, तो भाई इसी बार डॉक्टर बन जाना है, नहीं तो फिर नया एनसीईआरटी पढ़ना पड़ेगा। तो नेक्स्ट ईयर से students new NCERT is coming, तो get ready for that also. Let us go for the next question. Let us go for the next question here on the screen. Okay sir, name, name the gene which was worked on the first clinical gene therapy given in 1990 to a 4-year-old girl. My dear students, what should be the answer here? Okay, so some power issues. Okay, let me just sort this out. Okay, let's continue. Let's continue, students. Okay, so almost everybody has given the correct answer. Uh, some power issues are there, students. तो एक काम करते हैं ना सर, थोड़ा लाइट कम कर देते हैं सर, थोड़ा लाइट्स कम कर देते हैं। ओके, थोड़ा सा अंधेरा हुआ होगा, थोड़ा सा अंधेरा हुआ होगा, टेंशन मत लीजिएगा, बोर्ड दिख रहा है, मस्त दिख रहा है, enjoy with the board. Okay sir, so answer here is what? Answer here is the adenosine deaminase. Answer here is the adenosine deaminase out there. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी बोला था स्टूडेंट्स कि सारे पॉइंट्स यहाँ पे पूछे जा सकते हैं जीन के बारे में, किसको 4 ईयर गर्ल में यूज किया गया था, कब किया गया था, each and everything you should know about there. Okay, let us go for the next question. Let us go for the next question here on the screen. Which condition will activate the inactive protoxins? Question पूछा जा रहा है, which condition will activate the inactive protoxins of the Bacillus thuringiensis? क्या आंसर होना चाहिए? क्या आंसर होना चाहिए स्टूडेंट्स इसका? जल्दी से सही आंसर बताएंगे सर, जल्दी से सही आंसर बताएंगे मेरे को। Okay, very very good my dear students, you people are always awesome. चलो sir ji, we are back with this. Okay, most of you got this correct here. और सही आंसर क्या है सर? सही आंसर है यहाँ पे students the alkaline pH out there. The correct answer will be the alkaline. Which condition will activate the inactive protoxins of the Bacillus thuringiensis? The answer will be alkaline pH. Let us go for the next question. Let us go for the next question. बहुत ही इजी क्वेश्चन है सर, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। Most of you can give me the correct answer here. क्या आंसर होना चाहिए? जल्द से जल्द।
During the insulin synthesis, the chain A and B were produced separately and extracted and combined. What should be the mast wala sahi answer for this question? So again, again students, most of you have got this correct, and the correct answer here is the disulfide bond out there. ठीक है, मैंने थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन और बताया था आपको स्टूडेंट्स कि इसके सिंथेसिस के समय अल्फा चेन और beta chain they were synthesized separately, दोनों ही चेन को सेपरेटली सिंथेसिस किया गया था, दोनों ही चेन को सेपरेटली सिंथेसिस किया गया था और बाद में डाइसल्फाइड बॉन्ड के थ्रू इसे हम लोग ज्वाइन करते हैं। Okay, let us go for the next question, let us go for the next question here. BT toxin kills the insect. आपको स्टूडेंट्स फिर से बताना है कि जो ये बीटी टॉक्सिन है ये इंसेक्ट्स को आखिर किस तरह से किल करता है, how it is going to kill this out. What should be the correct answer here my dear प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चों? Okay sir, most of you have again giving me the correct answer, most of you have given me the correct answer कि सर जो बीटी टॉक्सिन है, जैसे इसको इंसेक्ट्स क्या करते हैं, जैसे ही इंसेक्ट्स इसको स्टूडेंट्स इंजेस्ट करते हैं, ये गट पे जाता है, वहां पर एक्टिव होता है और वहां पर एपिथेलियल सेल्स के साथ बाइंड करके उनके एपिथेलियल सेल्स में पोर क्रिएट कर देता है। That causes the uncontrolled endosmosis. उसके कारण से epithelial cells start to burst and that causes the death. So answer will be what? Answer will be by creating the pores in the midgut epithelial cells. Again I repeat कि जब एपिथेलियल सेल्स में पोर बनते हैं तो अनकंट्रोल्ड एंडोस्मोसिस होता है और वो बर्स्ट हो जाते हैं after the swelling. Next question, next question on the screen here. Go for this one students. ये क्वेश्चन पहले भी आया था तो बस दूसरे तरीके से मैंने पूछा है, सारे लोग सही आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। Okay, the bacteria Pseudomonas is useful because of its ability to, आपको बताना है स्टूडेंट्स कि ये जो बैक्टीरिया है स्यूडोमोनास, ये बायोटेक में बड़ा यूजफुल है सर, ऐसा क्यों? Why? What is its ability? What is its ability students? ओहो, अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन तो नहीं लाऊंगा मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन एकदम नहीं आने वाला। क्यों नहीं आने वाला आपको पता है, पहले पहले इसका आंसर दीजिए फिर मैं बताऊंगा सर। आप लोग यार बिल्कुल लाइक बटन तो मतलब प्रेस करने के पहले आपको लगता है कि हाथों में खुजली होने लगती है ना सर, लाइक बटन के सामने लगता है खुजली पाउडर डाला हुआ है। प्लीज एक बार वो बटन होता है, क्यों दिया गया है लाइक बटन को प्रेस करने के लिए। Answer me this, answer me this, most of you got this. देखिए सर, अभी हमने बताया था कि इसको जनरली हम लोग पॉल्यूटेंट्स को क्लियर अवे करने के लिए करते हैं। तो जनरली होता क्या है कि जो भी ये ऑर्गेनिक हाइड्रोकार्बन्स है ना, उनको ये डिग्रेड कर देता है। So students, this decomposes a variety of organic compounds जैसे कि हमने आपको बताया था कि इसे हम लोग यूज करते थे ऑयल स्पिल्स को क्लियर करने के लिए। तो अगेन स्टूडेंट्स, ऑयल में भी क्या है, we have got the organic hydrocarbons, उनको डिग्रेड करना है, we will be using the Pseudomonas putida. Next question, next question on the screen, go for this. Alpha one antitrypsin, alpha one antitrypsin का इस्तेमाल क्यों होता है? अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन का इस्तेमाल क्यों होता है? Answer me, answer me this प्यारा प्यारा सा question students. Alpha one antitrypsin is used for what? Okay students, what should be the answer? What should be the answer here? Okay sir, तो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन एम्फाइसेमा के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। Uh, can we have a shout out question? Can we have a shout out question here? Can you tell me that alpha 1 antitrypsin का मैकेनिज्म क्या है? ये किस तरीके से काम करता है? क्या कोई भी स्टूडेंट मेरे को इस क्लास में बता सकता है कि ये जो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन है ये एम्फाइसेमा में किस तरीके से यूज किया जाता है, why it is used, आखिर इसके पास ऐसी क्या प्रॉपर्टी है that we are using this? Okay, at least plus वालों भाई आप लोग तो बताओ, आप लोग तो बताओ। Very good, very good Tasmia Nurain, excellent excellent answer Tasmia Nurain. That sir ji this is a protease inhibitor. याद रखिए ये क्या होता है, ये प्रोटीएज इनहिबिटर होता है। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे सर प्रोटीएज इनहिबिटर का क्या रोल है। देखो एम्फाइसेमा में क्या होता है बताइए। एम्फाइसेमा में जो वॉल्स होते हैं ना, जो बीचों बीच वॉल्स होते हैं स्टूडेंट, वो वॉल ब्रेक होते हैं। अब इन वॉल को ब्रेक कौन करता है? तो हमारे बॉडी में कुछ एंजाइम्स होते हैं प्रोटीएज, वो क्या करते हैं, एल्वियोलर वॉल को ब्रेक करते हैं। तो अगर हम लोग इन प्रोटीएज को इनहिबिट कर दे तो एल्वियोलर वॉल का ब्रेकडाउन नहीं होगा। तो इसीलिए हम लोग यूज करते हैं alpha one antitrypsin. Got this? Okay sir, very very good sir. Now let us go for the next question. Let us go for the next question. A set of standard that may be used to regulate the human activities in relation to the biological world can be termed as, can be termed as. What should be the answer here? What should be the answer here? Okay, okay. Uh, समा प्रवीण पूछ रही सर और कितने MCQs होंगे, नींद आ रही है। कम से कम मैडम अभी 5000 तो अभी और होंगे मैडम, ठीक है, बने रहिए, बने रहिएगा सर। आंसर बताइए, आंसर बताइए सर। तो students the answer is the set of standard that may be used to regulate the human activities. बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई ये जो हमारा बायोटेक्नोलॉजी है ये हमारे जीन के साथ छेड़छाड़ है। इस स्पीसी के जीन को उधर ट्रांसफर कर रहे हो, उसके जीन को उधर ट्रांसफर कर रहे हो, अगर ऐसा होता रहा सारा स्पीसी तो मिक्सचर बन जाएगा यार। तो स्टूडेंट्स हमने कुछ सेट गाइडलाइंस को सेट किए, तो उन्हें फॉलो करना बहुत जरूरी है। That is called as what? That is called as the bioethics. Let's see out the next question. Let's see out the next question students. Okay, go for this.
I think students we have got some power issues here. Oh, what should be the answer here? I think <laughs> students we need to close the session here. So alpha golden rice, uh, transgenic varieties of the rice are principally richer than the normal rice students. आपको बताना है स्टूडेंट्स कि ये, ये स्टूडेंट्स क्या है, तो बीटा कैरोटीन याद रखिएगा, golden rice is going to be rich in what? Golden rice is going to be the beta carotene. I think we need to, we need to close the session students. Uh, we have got a power issue. ठीक है सर जी, again again it's raining very heavily. <laughs> So आज के लिए स्टूडेंट सेशन को एंड करते हैं। जो भी क्वेश्चंस बच गए हैं ना, मैं उसे स्टूडेंट्स दूसरे सेशन में आपके लिए करा दूंगा, ठीक है। और खूब मोस्ट प्रोबेबली कल जनरली सेशंस नहीं होते हैं, most probably we will be trying to have a session tomorrow also, ठीक है sir, most probably I don't promise but, uh, मैंने बोल दिया है ऑलरेडी, तो कल भी हम लोग एक सेशन करने की कोशिश करेंगे। जो भी रिमेनिंग क्वेश्चंस है उसे भी करा दूंगा, और स्टूडेंट्स कल कुछ नया भी करने वाले हैं, ठीक है। तो students let's end the session sir. Bye bye everybody. Hope everybody enjoyed today's class. Really sorry for this power issues today. Okay sir, thank you, thank you.